नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का UPSC उत्कर्ष में। हाल ही में हमने देखा कि किस प्रकार से जर्मनी में भारतीय वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए बीस हज़ार से कोटा को नब्बे हज़ार कर दिया है। ये सालाना रहेगा, यानी कि अब जर्मनी में पॉपुलेशन की वजह से इकोनॉमी पर असर आने लगा है। जर्मनी को सिक मैन ऑफ Europe कहा जाता है। बार बार इसे ऐसी कंट्रीज़ में रखा जाता है जिन्होंने europe को एक बीमार एरिया के रूप में प्रदर्शित किया है। सिक मैन ऑफ Europe कौन है? जर्मनी। फिलहाल क्यों? ऐस इसलिए क्योंकि जर्मनी की इकोनॉमी बहुत बुरी तरह से डाउन हो रही है। अब हम बात करेंगे जर्मनी की कि किस प्रकार से वहाँ की इकोनॉमी डाउन हो रही है और भारत इसकी अर्थव्यवस्था संभालने में किस प्रकार से कार्य कर सकता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं, वोक्सवैगन में संकट का असर जर्मनी की राजनीति में दरार के रूप में दिखने लगा है, अब बढ़ता ही चला जा रहा है। जर्मनी europe में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री है। ये नीदरलैंड से अपनी सीमा साझा कर रही है इतनी, इसके अलावा बेल्जियम से अपनी सीमा साझा करती है, लग्जमबर्ग से अपनी सीमा साझा करती है, फ्रांस से अपनी सीमा साझा करती है, लिechtenstein से अपनी सीमा साझा करती है, साथ ही साथ ऑस्ट्रिया से अपनी सीमा साझा करती है, चेक रिपब्लिक से अपनी सीमा साझा करती है। और यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जर्मनी की प्रॉब्लम्स बढ़ती चली जा रही है। बर्लिन इसकी राजधानी है और ये जर्मनी में नॉर्थ यूरोपियन प्लेन्स काफ़ी ज़्यादा फेमस है। स्पेशली यहाँ पे रुर का प्लेन जो है, Ruhr plains of region of Germany बहुत फेमस है, one of the most famous regions of the world. क्योंकि पहली बात तो यहाँ पे आयरन ओर काफ़ी अच्छा मिलता है, आयरन ओर, और ये स्टील एंड आयरन इंडस्ट्री में काफ़ी काम आता है, स्टील एंड आयरन इंडस्ट्री में, ठीक है। इसके अलावा हमें ये ध्यान रखना है कि पर्टिकुलरली जर्मनी प्लेन से, माउंटेन से सबसे बना हुआ है, तो हर जगह की इकोनॉमी इसके पास अलग अलग रूप से। यहाँ पे बवेरियन एल्प्स है, Alps of course fold mountains है जो कि europe में लाई करते हैं। बवेरियन एल्प्स साउथ में है जर्मनी के, ठीक है। वॉक्सवैगन जर्मनी में तीन कारखानों को बंद करने की योजना बना रही है। जर्मनी के तीन पक्षीय गठबंधन, ट्रैफिक लाइट गठबंधन इस हफ्ते की शुरुआत में तब लाल निशाने पर आ गया जब चांसलर ओलाफ शोल्ज़ ने व्यापार समर्थक फ्री डेमोक्रेट्स के वित्त मंत्री क्रिश्चियन लिंडनर को निकाल दिया। इसका मूल कारण सरकार की वित्तीय स्थिति और जर्मन अर्थव्यवस्था को फिर से मजबूत करने के तरीके पर असगन मतभेद है। एक रिपोर्ट ने यह भी बताया कि उनकी सोशल डेमोक्रेट्स और ग्रीन्स की अल्पमत सरकार अगले साल की शुरुआत तक जारी रहेगी, जबकि संसद में सबसे बड़े विपक्षी गुट के नेता सेंटर राइट क्रिश्चियन डेमोक्रेट्स के फ्रेडरिक मर्ज ने तत्काल अविश्वास प्रस्ताव यानी कि नो कॉन्फिडेंस मोशन, सरकार अब कॉन्फिडेंस खो चुकी है पार्लियामेंट का, नो कॉन्फिडेंस मोशन और नए चुनावों की मांग की है। स्कोल्ज ने हाल ही में फिर से जोर देकर ये कहा कि वह पंद्रह जनवरी से पहले विश्वास मत नहीं बुलाना चाह रहे हैं। इसके अलावा जर्मनी में गठबंधन सरकार चल रही है, अब इसका पतन भी देखने को मिल रहा है। वैसे तो अगर आप भारत की बात करें, भारत में भी गठबंधन सरकार ही है, पर यहाँ पे सरकार फिर भी मजबूत है। गठबंधन तो है फिर भी मजबूत सरकार है। गठबंधन का पतन तीन गठबंधन सहयोगियों के बीच कई सप्ताह तक चली खींचतान के बाद हुआ है। समय इसका इससे बुरा नहीं हो सकता था। europe और पश्चिम एशिया में लड़ाई लगातार जारी है। यहाँ पे europe में रशियन इन्वेजन ऑफ यूक्रेन की वजह से और इसराइल गाजा कॉन्फ्लिक्ट की बात हो रही है। वैसे ही इकोनॉमीज बहुत ही ऑफ ट्रैक चल रही हैं, उसमें अगर एक एक इकोनॉमी ख़राब होती चली जाएगी तो ये आगे europe के लिए एक डेथ नेल भी साबित हो सकती है। जर्मनी रूस और चीन दोनों के साथ अपने मजबूत व्यापारिक संबंधों से दूर होने के लिए संघर्ष लगातार कर रहा है। लेकिन अब सबसे बड़ा बदलाव संयुक्त राज्य अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप से को फिर से चुना जाना है, क्योंकि अब पता चलेगा कि Donald Trump export import oriented रहेंगे या इनवर्ड लुकिंग रहेंगे। अगर डोनाल्ड ट्रंप की बात करें तो उन्होंने अपनी देसी कंपनीज, डोमेस्टिक कंपनीज को बढ़ावा देने का ज़्यादा काम किया है। ये एक्सपोर्ट ओरिएंटेड तो हैं, डोनाल्ड ट्रंप चाहते हैं कि एक्सपोर्ट ओरिएंटेशन ज़्यादा हो, इनका उत्पाद और साथ ही साथ निर्यात ज़्यादा हो, बट अगर हम बात करें इंपोर्ट की, इंपोर्ट के अगेंस्ट रहते हैं, इंपोर्ट नहीं चाहते। तो जिस प्रकार से ये अपनी जो पॉलिसी लाए हैं मेक अमेरिका ग्रेट अगेन वाली, वो यही चाहती हैं कि ट्रेडिंग आसपास में एक्सपोर्ट तो हो पर इंपोर्ट ना हो, ताकि हमारी इंडस्ट्री ज़्यादा बेहतर हो। तो मेक अमेरिका ग्रेट अगेन की जो पॉलिसी रहेगी ये europe के साथ किस प्रकार से समन्वय करेगी, इसको देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप को इनके टैरिफ्स के लिए जाना जाता है। टैरिफ्स, ये टैरिफ लगाने में बहुत तेज़ हैं। कोई भी उत्पाद अगर इनके कंट्री में आने की कोशिश करता है उस पर इतना ज़्यादा टैक्सेशन कर देते हैं कि वो बहुत महंगा हो जाता है और महंगा होने की वजह से लोग उसे खरीदते नहीं हैं। तो इससे वो डोमेस्टिक इंडस्ट्री से लोग ज़्यादा खरीदने की कोशिश करते हैं क्योंकि सामान सस्ता रहता है। इसके अलावा यही दिक्कत है अब, जो संकेत दे रहा है कि europe को अपनी सुरक्षा के लिए और अधिक करने की आवश्यकता होगी, उसे बढ़ते हुए टैरिफ के साथ तालमेल भी बिठाना होगा। इस समय एक मजबूत जर्मन नेतृत्व का होना महत्वपूर्ण है और ट्रैफिक लाइट गठबंधन, इसमें शामिल पार्टियों के रंगों के आधार पर लाल सोशल डेमोक्रेट के नाम से जानी जाती है, पीली फ्री डेमोक्रेट और ग्रीन पार्टी, तीनों घटकों को के बहुत अलग अलग दृष्टिकोण हैं। और जब आइडियोलॉजी सेम नहीं होती है तो ऐसी कंट्रीज के साथ समन्वय समन्वय बनाना मुश्किल हो जाता है। जबकि कुछ समय से सुगबुगाहट चल रही थी, नवीनतम टकराव के लिए ट्रिगर लिडनर के फ्री डेमोक्रेट द्वारा पर वृद्धि को अस्वीकार करने या ऋण लेने पर जर्मनी द्वारा लगाई गई कठोर सीमाओं में बदलाव के लिए सहमत होने का कदम था। इसी बीच स्कोल्स के साथ के सोशल डेमोक्रेट और ग्रीन्स उच्च राज्य निवेश के लिए दबाव डाल रहे थे और कल्याण कार्यक्रमों में कटौती के फ्री डेमोक्रेट्स के प्रस्ताव का विरोध कर रहे थे।
वोक्सवैगन या फिर अत्यधिक प्रभाव और जर्मनी की औद्योगिक अर्थव्यवस्था किस तरह से अस्वस्थता किस प्रकार से चल रही है, इसको हम देखते हैं। दुनिया की ये दूसरी सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी वोक्सवैगन जर्मनी की विनिर्माण क्षमता का प्रतीक रही है। अगर ये कार कंपनीज अच्छा कार्य कर रही हैं तो इसका मतलब इसकी इकोनॉमी भी अच्छी जा रही है। कार निर्माता की बढ़ती परेशानियों का पूरा जर्मन ऑटोमोटिव उद्योग पर गहरा असर पड़ रहा है। अब यहाँ पे जो भी ग्रास गैप क्रिएट हो रहा है, इसको भारत भरने के लिए भारत भरने के लिए इस गैप को भारत भर सकता है और भरने के लिए कार्य भी कर रहा है। जो देश का सबसे बड़ा क्षेत्र है, जो सकल घरेलू उत्पाद का पाँच प्रतिशत हिस्सा है, लगभग आठ लाख लोगों को रोजगार देता है, जिनमें से एक तिहाई से ज़्यादा वोक्सवैगन के लिए ही काम करते हैं। तो यहाँ पे बेरोजगारी भी बढ़ने वाली है। वोक्सवैगन के प्लांट बंद होने का मतलब डाउनस्ट्रीम सेक्टर पर कई गुना असर होगा, यानी कि कार के कंपनी जब बंद होती है तो इससे रिलेटेड जो भी कार के पार्ट्स होते हैं उन कंपनीज पर भी असर आता है। अक्टूबर के आखिर में कंपनी की शीर्ष कर्मचारी प्रतिनिधि डेनियला क्वेले ने कहा था कि वोक्सवैगन जर्मनी में तीन कारखानों को बंद करने और हजारों कर्मचारियों को नौकरी से निकालने की वजह से गिरती बिक्री है। चीन की बढ़ती प्रतिस्पर्धा के बीच europe में प्रतिस्पर्धा बने रहने पर हताश कोशिशें हैं। एक रिपोर्ट ने यह भी कहा कि जर्मनी में कंपनी के कर्मचारियों का प्रतिनिधित्व करने वाली परिषद के प्रमुख कैवले कैवलो ने वोल्फ्सबर्ग में वोक्सवैगन के घरेलू संयंत्र में श्रमिकों की एक सभा में बताया कि प्रस्तावित बंदियां उस योजना का हिस्सा थी जिसे प्रबंधकों ने कार्य परिषद के समक्ष प्रस्तुत किया था। सभी शेष संयंत्रों का आकार घटाना चाहती है, मुख्य क्षेत्रों से खुद को अलग करना चाहती है, शेष कर्मचारियों के वेतन में भारी कटौती भी करना चाहती है। ये समस्या वोक्सवैगन से कहीं आगे तक जाती है। पिछले महीने एक ऑटो शिखर सम्मेलन के बाद Germany association of automotive industry के प्रवक्ता ने यह भी बयान में कहा कि हम ऑटोमोटिव उद्योग में संकट का सामना नहीं कर रहे हैं, हम जर्मनी में एक व्यावसायिक स्थान स्थान के रूप में संकट का सामना कर रहे हैं। इसके अलावा जर्मनी को फिर से हम सिक मैन ऑफ Europe के नाम से जान रहे हैं। विश्लेषकों का कहना है कि जर्मनी में कि एक बार फिर से सिक मैन ऑफ Europe बनने की तीन मुख्य कारण हैं। पहली बात तो देश की गैस, रूसी गैस पर निर्भरता। अब क्योंकि रूस के ऊपर इतने ज़्यादा सैंक्शंस लगाए हैं यू एस ए ने, तो कोई भी कंट्री उसके साथ डॉलर्स में निर्यात आयात नहीं कर पा रही है, जिसकी वजह से किसी भी कंट्री के अगर रूसी गैस पर बहुत ज़्यादा निर्भरता होगी, वो इकोनॉमी को किस प्रकार से ईंधन देगा, सबसे बड़ी दिक्कत तो ये है। दूसरी चीज़, कार उद्योग द्वारा इलेक्ट्रिक्स को के दर को अपनाना, साथ ही साथ देश में डिजिटल तकनीक के प्रति संघर्ष जो हो रहा है। यूरोजोन पर अर्थशास्त्री और टिप्पणीकार ने कहा है कि जर्मन अर्थव्यवस्था की समस्या दशकों से चली आ रही है। मुंचो के अनुसार देश के औद्योगिक और राजनीतिक अभिजात वर्ग के बीच में परस्पर संबंधों द्वारा पोषित जर्मनी राज्य के नव व्यापारवादी नीतियों ने जर्मनी में जर्मनी को नए अर्थव्यवस्था क्षेत्रों में पिछड़ा बनाया है, उसे सत्तावादी रूस और चीन पर अत्यधिक निर्भर भी बना दिया है। वार्सो स्थित सेंटर फॉर इंटर, इन्होंने ये भी बताया विश्लेषण, ये सारे विश्लेषक हैं, ये जर्मन अर्थव्यवस्था की खराब स्थिति के प्रतीक में के रूप में इन सब चीज़ों को देख रहे हैं। साथ ही साथ वैश्विक नेता के रूप में वोक्सवैगन के आर्थिक और प्रतीकात्मक महत्व को देखते हुए जर्मन अर्थव्यवस्था के गौरव के साथ साथ वर्तमान में विचार किए जा रहे उपायों का की अभूतपूर्व प्रकृति के कारण है। सितंबर में जारी अध्ययन में यह भी बताया गया था, ओलाफ स्कोल्स सरकार के आलोचकों के लिए इस समस, इन समस्याओं ने सत्तारूढ़ गठबंधन की आर्थिक नीतियों के नकारात्मक परिणामों के दावों का समर्थन करने के लिए एक सुविधाजनक तर्क भी प्रदान किया था। दो हज़ार तेईस में मंदी के बाद जर्मनी में दो हज़ार चौबीस में आर्थिक गतिविधि स्थिर रहने की उम्मीद है, जबकि दो हज़ार चौबीस और पच्चीस में घरेलू मांग धीरे धीरे बढ़ने वाली है। हो सकता है फिर से वृद्धि आए, पर इस समय स्थिति कुछ सही से बन नहीं रही है। वोक्सवैगन क्यों संघर्ष कर रही है? ये europe की सबसे बड़ी कार निर्माता कंपनी है। ये एक दशक से पहले शुरू हो चुकी है इसकी प्रॉब्लम्स। दो हज़ार पंद्रह सोलह की डी, डीजल गेट घोटाले के बाद वोक्सवैगन ने उत्सर्जन परीक्षणों में फर्जीवाड़ा करने के लिए सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल किया था, जिससे उसके वाहन वास्तविकता से ज़्यादा जलवायु अनुकूल दिखाई देते थे, और इसी को हम ग्रीन वॉशिंग कहते हैं। ग्रीन वॉशिंग, भले ही आपका प्रोडक्ट एनवायरनमेंट के लिए अच्छा नहीं है, फिर भी आप उसे इस प्रकार से प्रस्तुत कर रहे हैं कि सब चंगा सी। अंततः उसे दुनिया भर में लगभग तीस बिलियन यूरो का मुआवजा देना पड़ा था। इसी वजह से हाल ही में कंपनी की बिक्री में गिरावट देखी गई है, क्योंकि चीनी इलेक्ट्रिक वाहनों ने न केवल घरेलू बाजार पर कब्जा किया है, बल्कि europe में भी बड़ी पैठ बना ली है। वोक्सवैगन की ज़्यादातर बिक्री इन्हीं दो बाजारों में होती थी। इसकी इस पुरानी ऑटोमोटर ऑटोमेकर के को ई वी सॉफ्टवेयर विकसित करने में भी संघर्ष करना पड़ रहा है। इलेक्ट्रिक व्हीकल्स नहीं संघर्ष नहीं विकसित कर पा रही है। इसके लिए समर्पित इसके कई कारखाने कम क्षमता पर चल रहे हैं। प्रौद्योगिकी विकसित करने में वोक्सवैगन के अपने संघर्षों के अलावा इसके इसका कारण यह है कि चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के धीमे रोल आउट्स, मतलब अगर आपने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स बना दिया है तो चार्जिंग स्टेशन भी तो बनाना पड़ेगा, वो भी बहुत धीरे रोल आउट हो रहा है। साथ ही साथ सब्सिडी वापस लेने वाले देशों के कारण europe में ई वी की मांग में गिरावट आई है। साथ ही साथ जर्मन ऑटो उद्योग संघ वी डी ए के अनुसार जर्मनी में इस वर्ष के पहले आठ महीनों में केवल तीन लाख साठ हजार इलेक्ट्रिक कारें कारें बेची गई थी, जो कि दो हज़ार तेईस के समान अवधि की तुलना में बीस प्रतिशत से अधिक कम है। इसके अलावा वी डब्ल्यू पर यूरोपीय अर्थव्यवस्था में आई गिरावट का बहुत बुरा असर भी पड़ा है। जर्मनी इकोनॉमी लगातार अंडर परफॉर्म करती चली जा रही है। जी डी पी ग्रोथ अगर देखें तो दो हज़ार चौबीस में सबसे अच्छा यू एस ए का बता रहा है, फिर जापान का एक प्रतिशत, कनाडा फिर उसके बाद यू के, इटली, फ्रांस और लास्ट में जर्मनी है इन कंट्रीज़ में ज़ीरो पॉइंट थ्री परसेंट के साथ। छत्तीस महीने पहले तक जर्मनी आर्थिक और राजनीतिक सफलता का प्रतीक माना जाता था। इससे पहले पूर्व चांसलर एंजेला मार्केल को वास्तविक स्वतंत्र दुनिया का नेता भी कहा जाता था। जर्मनी का निर्यात संचालित आर्थिक मॉडल विश्व स्तरीय था, लेकिन किस्मत का बदलाव हुआ और इस प्रकार से अभी हमें प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही हैं। यहाँ पे किस प्रकार वजह से प्रॉब्लम्स हुई ये तो मैंने आपको सब बता दिया है। अब हम बात कर लेते हैं कि किस प्रकार से विकास सहायता और वित्तीय सहयोग जर्मनी और भारत के बीच में चल रहा है। जर्मनी ने भारत को विकास सहायता और वित्तीय समर्थन प्रदान किया है, विशेष रूप से पर्यावरण, नवीकरणीय ऊर्जा, बुनियादी ढांचों में। तो उसकी इकोनॉमी इंडियन इकोनॉमी से काफ़ी इंटरट्वाइन हो गई है। जर्मन आर्थिक संकट से भारत को मिलने वाली यह सहायता से भी प्रभावित कर सकता है। वैश्विक आपूर्ति श्रृंखलाओं पर असर पड़ सकता है। अगर चीन हर जगह अपनी पैठ बनाता चला जाएगा तो भारत के लिए ये आगे बहुत बड़ी चुनौती हो सकती है। चलिए इससे संबंधित एक क्वेश्चन देख लेते हैं। जर्मनी का सिक मैन ऑफ Europe बनने के कारणों पर चर्चा करें। भारत पर जर्मन अर्थव्यवस्था के प्रभाव पर संक्षिप्त टिप्पणी करें। ठीक है, तो जितने अच्छे से टिप्पणी कर सकते हैं करें, कोशिश करें ढाई सौ शब्दों में लिखने की। धन्यवाद।